और मैं सोनम एक बार फिर से आप सभी के अपने परिवार Exampur में आप लोगों का स्वागत करती हूँ। सो होप कि आप लोग अच्छे होंगे और बहुत अच्छी तरीके से अपनी पढ़ाई भी कर रहे होंगे। सो भाई सभी स्टूडेंट्स फटाफट से क्लास से जुड़ जाइएगा और फिर हम लोग करते हैं फटाफट से अपनी क्लास को शुरू, ठीक है। तो सबसे पहले क्लास में बात कर लेते हैं जल्दी से, सभी स्टूडेंट्स भाई क्लास से जरा एक बार जुड़ जाएंगे और करते हैं हम लोग क्लास को यहाँ पर शुरू। स्वागत है आप सभी का एक नए बैच में। आ धीरेश, ये नया बैच नहीं है बल्कि हम लोग डेली क्लास कर रहे हैं, आप लोग ही डेली क्लास में नहीं आते हैं। अपनी डेली क्लास चल रही है और डेली अपनी क्लास के अंदर हम लोग क्वेश्चंस को डिस्कस कर रहे हैं, जिसमें कि हम अपने डेली कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। साथ ही हम लोग इसमें कुछ अपने संभावित क्वेश्चन, संभावित क्वेश्चंस यानी कि कुछ ऐसे नए टॉपिक हैं, ठीक है, कुछ ऐसे नए टॉपिक हैं जैसे कि आपके करंट अफेयर्स से आ जाते हैं, कुछ करंट अफेयर से आपके टॉपिक आ जाते हैं, है ना, जैसे कि नई नई अपॉइंटमेंट हो रही है, कुछ नई एक्सरसाइज हो रही है, नई नई यहाँ पर कुछ प्लेस काफी न्यूज में है, नए कुछ पर्सन है जो कि काफी पॉपुलैरिटी जिन्होंने हासिल की है, जैसे कि ऋषि सुनक की ही बात कर लीजिए। तो इस तरह के क्वेश्चंस भी हम लोग अपनी क्लास में आ, कर रहे हैं सॉल्व, ठीक है। तो क्लास का डेली समय भाई 10 बजे अपना स्टार्ट हो जाता है, 10 बजे आप लोग क्लास में आ जाया किया कीजिए। इसके साथ ही इस संडे अपनी मैराथन क्लास है, संडे को हमारी सुबह 9 बजे क्लास स्टार्ट हो जाएगी। तो आप लोग संडे को जो भी यहाँ पर एसएससी जीडी की तैयारी कर रहे हैं या बाकी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, तो आप सभी संडे को सुबह 9 बजे क्लास से जरूर जुड़ जाइएगा, मैराथन क्लास है अपनी, ठीक है। तो खा पी करके आराम से फुर्सत में बैठिएगा मैराथन क्लास करने के लिए। अब जल्दी से क्वेश्चन हम लोग स्टार्ट करते हैं, आंसर कीजिएगा। तो कल मैंने आप लोगों को एक क्वेश्चन दिया था होमवर्क में कि निम्नलिखित में से कौन अक्टूबर 2022 में अमेरिकी मुद्रा पर प्रदर्शित होने वाला पहला एशियाई अमेरिकी बन गया है। आपको बताना है क्वेश्चन का जो आंसर है भाई क्या हो जाएगा। चलिए जल्दी से आंसर कीजिएगा, क्या हमारा आंसर यहाँ पे अपना रहेगा, बताना है आप लोगों को। ये कल मैंने होमवर्क में आप लोगों को क्वेश्चन दिया था जिसका आंसर आप लोगों ने बहुत ही कम किया था। तो चलिए बताएंगे जल्दी से क्या हो जाएगा यहाँ पे। एना मे वोंग, किसका नाम यहाँ पर अंकित किया गया है? सो एना मे वोंग, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। किस बताना है आप लोगों को कि किस क्रिकेट के मैदान को क्रिकेट का घर यानी कि होम ऑफ क्रिकेट भी कहा जाता है। आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा, किसको कहा जाता है। चलिए बताएंगे जल्दी से। जीशान ओके, धर्मेंद्र, शिव, बाकी अभी भी सभी बच्चे स्टूडेंट्स क्लास में आए नहीं हैं, बाकी सभी लोग धीरे धीरे चीटी की चाल से क्लास में आएंगे। हाँ चलिए जल्दी से बताएंगे, मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड को कहा जाता है। मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड की बात करते हैं तो वर्ल्ड में दूसरे नंबर की सबसे बड़ी यह स्टेडियम है। ईडन पार्क क्रिकेट ग्राउंड की बात करते हैं, ईडन पार्क है ना, या फिर एडिलेड ओवल क्रिकेट ग्राउंड है, या फिर लॉर्ड्स क्रिकेट ग्राउंड है, किसको कहा जाता है? सेकंड, ओके, फोर्थ, जिनका आंसर फोर्थ आ रहा है बिल्कुल सही है। अब जरा आप लोग मुझे ये भी बता दीजिए कि लॉर्ड्स क्रिकेट ग्राउंड यह कहां स्थित है, भारत में या फिर भारत से बाहर? आंसर कीजिएगा। यदि हम लॉर्ड्स क्रिकेट ग्राउंड की बात करते हैं तो भाई यह कहां स्थित है, आंसर कीजिएगा। राजन, ओके, बी, बी नहीं है बल्कि डी ऑप्शन आंसर होगा। जल्दी से बताएंगे कि यदि हम इस क्रिकेट ग्राउंड की बात करते हैं तो यह कहां स्थित है, आंसर कीजिए। बताएंगे जल्दी से यह कहां स्थित है? लंदन में, बिल्कुल सही। क्या हो जाएगा, यह कहां पर स्थित है? यह लंदन में स्थित है। और याद रखना ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, पूछा हुआ क्वेश्चन है ये वाला, ठीक है। याद रखेंगे कि क्रिकेट का घर किसे कहा जाता है, लॉर्ड्स को कहा जाता है। अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं कि मानसून शब्द निम्नलिखित में से किससे संबंधित है, यह आपको बताना है। आंसर कीजिएगा। मानसून शब्द, जो कि मानसून शब्द हम लोग यूज करते हैं ना कि भाई मानसून आ गए हैं, यानी कि बारिश वाले जो बादल हैं वह आ गए हैं, ठीक है। तो बताना है कि यह जो शब्द है यह किस से लिया गया है, अरबी भाषा से लिया गया है या लेटिन भाषा से या स्पेनिश भाषा से या जर्मन भाषा से। ये भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। अ, सोनू, आप कौन से कोर्स के लिए देख रहे हैं मैथ की क्लास? बाकी मैथ की क्लास तो सुबह से ही स्टार्ट हो जाती है, अभिनंदन सर की क्लास से स्टार्ट हो जाती है, सर की जो आठ बजे क्लास होती है। यहाँ पे याद रखिएगा क्या हो जाएगा भाई, यहाँ पर अरबी भाषा का यह शब्द है। दिल्ली सल्तनत की प्रथम और अंतिम महिला शासक कौन थी, यह आपको बताना है। आंसर कीजिएगा, इतिहास में सबसे पहली और अंतिम महिला शासिका कौन रही है? कौन रही है? रजिया सुल्तान। रजिया सुल्तान जो कि इल्तुतमिश, इल्तुतमिश की यह बेटी थी। और इल्तुतमिश की बात करते हैं तो भाई यह गुलाम वंश का, गुलाम वंश का यह थर्ड नंबर का शासक था, ठीक है। और गुलाम वंश की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो कुतुबुद्दीन, कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा की गई थी, ठीक है, याद रखिएगा। और रजिया सुल्तान भी गुलाम वंश, ठीक है, यह भी गुलाम वंश में ही शासिका बनी थी, ठीक है। क्या आंसर हो जाएगा यहाँ पे? थर्ड ऑप्शन यहाँ पे सही आंसर रहेगा। चलिए क्वेश्चन पर आ जाते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी फसल खरीफ फसल यानी कि ऋतु से संबंधित है?
खरीफ फसल, फसलों के बारे में एक बार फिर से रिवीजन कर लेते हैं, फटाफट से देख लेते हैं। एक है आपकी खरीफ की फसल, एक है रबी की फसल और एक है जायद की फसल, जो कि तीनों ही अलग-अलग मौसम में लगती हैं। खरीफ फसल की बात करते हैं तो यह है मानसून के मौसम में, यानी कि यह आपकी जुलाई से अक्टूबर के समय पर लगती है। रबी की फसल की बात करते हैं तो अक्टूबर से अप्रैल के समय में लगती है। और जायद की बात की जाए तो भाई यह मार्च, यह मार्च से जून के महीने में लगती है जायद की फसल। अब आप लोगों को इन, इन फसल के सीजन के अकॉर्डिंग क्वेश्चन का आंसर करना है। क्या हो जाएगा यहाँ पे आंसर बताएंगे। निम्न में से कौन सी खरीफ फसल ऋतु से संबंधित है? आंसर कीजिएगा। गेहूं, गेहूं की बात करते हैं रबी की फसल है। चना, सरसों कैसी है? यह भी रबी की फसल है। बट अगर कपास की बात की जाए तो कपास कैसी हो जाएगा कि यह खरीफ की फसल है। तो क्या आंसर हो जाएगा भाई यहाँ पे हमारा कि यह खरीफ की फसल है और फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे अपना सही आंसर रहेगा। कोणार्क का सूर्य मंदिर किस राजा के शासनकाल में बनवाया गया बताएंगे। आप लोग यह भी बताएंगे कि कितने रुपए के नोट पर कोणार्क मंदिर की फोटो लगी हुई है। साथ ही इसका जो दूसरा नाम है इसे किस और नाम से जाना जाता है यह भी आपको बताना है, और किस तरह की शैली में यह बना हुआ है और यह कहां पर स्थित है। चलिए इन सभी पॉइंट्स का आंसर कीजिएगा क्वेश्चन में। rpf constable के लिए आपकी जो क्लासेस हैं, सुबह आठ बजे आपकी मैथ की क्लास होती है, नौ बजे आपकी रीजनिंग की क्लास होती है, दस बजे हमारी जीके जीएस की क्लास होती है और ग्यारह बजे आपकी साइंस की क्लास होती है। तो सुबह आठ बजे से लेकर के बारह बजे तक का जो समय है ना, यह आपके रेलवे के रेलवे की वैकेंसीज के लिए आपका rpf constable SI या आपका एएलपी है, तो इन सभी के लिए क्लासेस कराई जा रही हैं। चलिए आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा। आ, सबसे पहले कोणार्क मंदिर की बात कर लेते हैं तो नरसिंह देव प्रथम जो कि गंग वंश के गंग वंश के शासक रहे हैं, इनके द्वारा बनाया गया है। कब बनाया गया है? तेरहवीं शताब्दी के दौरान, तेरहवीं शताब्दी के दौरान बनाया गया है। कितने रुपए के नोट पर? तो दस रुपए के नोट पर इसकी फोटो लगी हुई है। दूसरा नाम क्या है? इसे ब्लैक पगोड़ा के नाम से भी जाना जाता है, इसे ब्लैक पगोड़ा के नाम से भी जाना जाता है। किस तरह की शैली में यह बना हुआ है? यह कलिंग शैली में बना हुआ है। कहां पर स्थित है? तो यह उड़ीसा के, यह उड़ीसा के पुरी में स्थित है, है ना, जो कि भारत का ये पूर्वी तट है ना, इसका उत्कल तट है, वहां पर यह स्थित है, एकदम तटीय एरिया पर। क्वेश्चन है कि भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन किस वर्ष तक चंद्रयान थर्ड चंद्रमा पर अपना तीसरा मिशन लॉन्च करने की योजना बना रहा है। इसके साथ ही आप मुझे ये बताएंगे कि भारत ने चंद्रयान फर्स्ट मिशन को किस वर्ष लॉन्च किया था और चंद्रयान टू मिशन को किस वर्ष लॉन्च किया था। चलिए दोनों के बारे में और साथ ही थर्ड के बारे में आपसे पूछा गया है, आंसर कीजिएगा। क्या आंसर भाई हमारा यहाँ पे रहेगा? फटाफट से बताएंगे क्या हो जाएगा।
क्या अपना आंसर रहेगा? जेके बहुत सही, तेरहवीं शताब्दी के दौरान बनाया गया था। हाँ बिल्कुल, लगभग 1250 ईस्वी में बनाया गया था। चलिए कब इसे लॉन्च किया जाएगा यह आप लोगों को बताना है, <coughs> साथ ही बाकी के बारे में भी बताना है कि कब चंद्रयान फर्स्ट को और कब चंद्रयान टू को लॉन्च किया गया था। आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा, कब लॉन्च किया गया था बताएंगे क्या हमारा आंसर रहेगा। चलिए चंद्रयान थर्ड की बात करते हैं तो ऑफकोर्स अगर इसकी हम बात करते हैं तो यह एक मून मिशन है, ठीक है। जैसे कि अ, अगर हम पृथ्वीवासी की बात करते हैं तो सभी पृथ्वीवासी चंद्रमा पर जीवन की संभावना की खोज कर रहे हैं कि वहां पर जीवन संभव है कि नहीं है और किस तरह से हम संभव बना सकते हैं, तो इसकी खोज की जा रही है, इसलिए वहां पर यानी कि चंद्रमा के ऊपर अध्ययन करना बहुत जरूरी है। तो सभी देश ना लगे पड़े हैं इस चीज में। तो चंद्रयान थर्ड जो कि है यह चंद्रमा पर हमारा तीसरा मिशन होगा और यह है 2023 में लॉन्च करने की योजना बनाई जा रही है। इसके साथ ही भारत का एक गगनयान, गगन, एक गगनयान मिशन भी है, है ना, जो कि एक मानव युक्त मिशन होगा और इसे तीन चरणों में लॉन्च किया जाएगा और इसके माध्यम से भारत, अ, पहली बार अंतरिक्ष में मानव को भेजेगा, ये बात भी याद रखिएगा। चलिए बताएंगे जल्दी से चंद्रयान फर्स्ट को कब लॉन्च किया गया था? चंद्रयान फर्स्ट को किस वर्ष में लॉन्च किया गया था? रंजीत बहुत सही, जो 2008 आंसर करें बिल्कुल सही है। साथ ही चंद्रयान टू बात की जाए तो चंद्रयान टू प्रज्ञान के बारे में सभी को याद होगा। हाँ चलिए बात कर लेते हैं इसके बारे में। इसे 2019 में लॉन्च किया गया था और डेट भी याद रखिएगा 22 जुलाई, ठीक है, जो कि एक सक्सेसफुल मिशन नहीं रहा था और भारत चंद्रमा के दक्षिणी हिस्से पर लैंड करने वाला पहला देश बना था, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। The next कि निम्नलिखित में से कौन सा द्वीप कैरेबियाई सागर में अवस्थित नहीं है, यह आपको बताना है। इनमें से कौन सा द्वीप है जो कि कैरिबियाई सागर, कैरिबियाई सागर की बात करते हैं, कहां पर है? यह है नॉर्थ अमेरिका है ना, एंड साउथ अमेरिका जो महाद्वीप है इनके मध्य में यह पड़ता है, ठीक है, जो कि मैक्सिको, मैक्सिको, अ, जो कंट्री है, है ना, वह इसी से अपनी सीमा को बनाता है कैरिबियन सी। और आपने क्यूबा देश के बारे में भी सुना होगा, क्यूबा देश बाउल ऑफ शुगर जिसे चीनी का कटोरा कहा जाता है, वह कैरिबियाई सागर में ही स्थित है। चलिए आंसर करेंगे जल्दी से, क्या हो जाएगा? आ, रंजन बायोलॉजी की क्लास जो है अमृता मैम की शाम को चार बजे होती है, तो आप मैम की क्लास को शाम को चार बजे कर लीजिएगा। चलिए क्वेश्चन भी बताएंगे फटाफट से, क्या आंसर हमारा यहाँ पे रहेगा बताइए। कौन सा द्वीप है? तो मैडिएरा, क्या हो जाएगा? मैडिएरा। मैडिएरा की बात करते हैं तो यह है नॉर्दर्न, जो कि अटलांटिक का जो कि अटलांटिक ओशियन का नॉर्दर्न एरिया है ना, अटलांटिक ओशियन की बात करते हैं तो इसे दो हिस्सों में डिवाइड किया गया है। भूमध्य रेखा से ऊपर वाला जो हिस्सा है इसे उत्तरी अटलांटिक कहा जाता है नॉर्थ, और इसे दक्षिणी अटलांटिक कहा जाता है। तो जो मेडिएरा ये द्वीप है ना, यह है नॉर्थ अटलांटिक में स्थित है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा उष्णकटिबंधीय घास का मैदान है, बताइए। टैगा है, सवाना है, पंपास है, आंसर कीजिएगा। यदि हम टैगा घास की बात करते हैं तो भाई यह आपके यूरोप में भी पाए जाते हैं, जो कि रशिया के क्षेत्र में पाए जाते हैं। साथ ही यह आपके नॉर्थ अमेरिका में भी पाए जाते हैं। कौन से? टैगा घास के मैदान। बाकी के बारे में चलिए आप लोगों को बताना है क्या आंसर रहेगा। उष्णकटिबंधीय, ट्रॉपिकल ग्रासलैंड, सवाना, पंपास या फिर घास के मैदान। चलिए आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा। पढ़ाई कर लो पढ़ाई। चलिए बताएंगे जल्दी से क्या भाई हमारा आंसर यहाँ पे रहेगा। आ, सुरेश क्लास जो शुरू हो जाती है वो दस बजे शुरू होती है क्लास, ठीक है, तो दस बजे आप डेली क्लास में जुड़ जाया किया कीजिए। चलिए बात कर लेते हैं क्या हो जाएगा सवाना घास के मैदान, और सवाना घास के मैदान कहाँ पाए जाते हैं बताओगे आप लोग। साथ ही पंपास की बात कर लेते हैं तो यह है दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप में पाए जाते हैं, दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप में पाए जाते हैं। और अगर हम सवाना घास के मैदान की बात करें तो ये किस महाद्वीप में पाए जाते हैं? प्रेजेंट, ओके निक्की, डेली तो प्रेजेंट होना नहीं है, कभी कभी आना है और तब अपनी प्रेजेंस दिखानी है। मनीष या तो पढ़ाई करो नहीं तो फिर आपको ब्लॉक कर दिया जाएगा, तो फिर बाद में मत रोना कि अनब्लॉक करने के लिए। अच्छा सोनू, चलिए जल्दी से आंसर कीजिएगा। साउथ अफ्रीका बिल्कुल सही है। क्या हो जाएगा यहाँ पे? यह है अफ्रीका, अफ्रीका के नॉर्दर्न एरिया में है। अफ्रीका के दक्षिणी हिस्से में वेल्ड घास के मैदान है। क्या हो जाएगा? वेल्ड घास के मैदान है, वेल्ड घास के मैदान। चलिए क्वेश्चन पर आ जाते हैं कि भाई party party and un British rule in India, ये पार्टी नहीं है, ये पॉवर्टी है। शायद क्वेश्चन में मिसप्रिंट था। क्या हो जाएगा यहाँ पे? पॉवर्टी। इसकी अगर बात करते हैं तो क्या होगा? पॉवर्टी, पॉवर्टी यानी कि गरीबी। ठीक है, चलिए सो बात करते हैं यहाँ पे अभी क्वेश्चन में हम लोग कि poverty and un British rule in India नामक पुस्तक किस वर्ष प्रकाशित हुई थी? आंसर कीजिएगा। रुचि शुक्ला, ओके लेट है आप ग्यारह मिनट। मैं दस बजे से भी पहले हमने क्लास स्टार्ट कर दी थी। चले एसएससी जीडी की डांसर बॉय ओके दीपक, एसएससी जीडी की क्लास है आपकी सुबह में भी, मॉर्निंग शिफ्ट में भी होती है, इवनिंग शिफ्ट में भी होती है। मॉर्निंग शिफ्ट में आपकी सुबह साढ़े सात बजे से विवेक सर की क्लास के साथ में शुरू हो जाती है, बल्कि छह बजे वाली संजीत सर की करंट अफेयर की भी क्लास किया करो। और शाम में छह बजे भी, छह बजे से मैथ की क्लास विपुल सर की क्लास से स्टार्ट हो जाती है, जो कंटिन्यूसली पहले मैथ फिर रीजनिंग फिर हिंदी फिर रीजनिंग फिर जीके चलता है। ऐसे मॉर्निंग शिफ्ट में भी क्लास चलती है। श्रवण ओके, फटाफट आंसर कीजिए जल्दी से।
1901 में। और यह बुक किसकी है, कोई मुझे बताएगा? इस बुक के माध्यम से जो इस बुक के लेखक हैं उन्होंने भारत में अंग्रेज क्या कर रहे हैं कि वह देश को लूट रहे हैं। हमारा देश सोने की चिड़िया कहलाया जाने वाला देश को वह लूट रहे हैं, हमारी अर्थव्यवस्था को किस तरह से वह तार तार कर रहे हैं, यह सभी इस बुक के माध्यम से इस लेख में लिखी गई है। और बिल्कुल सही है श्रवण। इसकी बात करते हैं तो यह दादा भाई नौरोजी की बुक है, दादा भाई नौरोजी की यह बुक है। तो क्वेश्चन का आंसर 1901 में यह पब्लिश हुई थी और किसकी है? दादा भाई नौरोजी की यह बुक है। चलिए क्वेश्चन पर आ जाते हैं। नेक्स्ट है कि भाई सूची वन और सूची टू, एक तरफ आप लोगों को ज्वालामुखी पर्वत के नाम दिए गए हैं और उनके सामने देश के नाम दिए गए हैं। आपको यहाँ पर मैचिंग करनी है कि कौन सा यहाँ पर किससे संबंधित है। चलिए देखते हैं। माउंट रेनर की बात करते हैं, यह कहाँ पर है? तो यह है यूएसए में। माउंट एटना की बात करते हैं, कहाँ पर है? ये इटली में है, ठीक है। उसके बाद यदि हम माउंट एपो की बात करते हैं तो यह फिलीपींस में है और माउंट पेरिकुटीन की बात की जाए तो यह क्या हो जाएगा? मैक्सिको में। तो फर्स्ट का डी, सेकंड का ए, सी का बी, सॉरी थर्ड का बी है और फोर्थ का क्या हो जाएगा यहाँ पर सी, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, मैचिंग देख लीजिएगा। इसमें आप लोगों से ज्वालामुखी माउंटेन दिए गए थे और किस देश में वह स्थित है यह आपसे पूछा गया था। अपना आंसर क्या हो जाएगा? सेकंड ऑप्शन, ठीक है। क्या हो जाएगा? सेकंड ऑप्शन भाई अपना सही आंसर यहाँ पे रहेगा। हड़प्पा सभ्यता का स्थल मांडी भारत के किस राज्य में स्थित है बताएंगे। यहाँ पर यदि यह एक प्राचीन स्थल है, सबसे पहले तो ये याद रखिएगा, हड़प्पा सभ्यता की बात की गई है। यह एक प्राचीन स्थल है जहां से आभूषणों की प्राप्ति हुई है, आभूषणों की प्राप्ति हुई है, मतलब कि मतलब कि यहाँ पर आभूषणों का निर्माण किया जाया करता होगा। तो बताएंगे क्या आंसर रहेगा। बाकी हड़प्पा सभ्यता की बात कर लेते हैं तो भारत की सबसे पुरानी सभ्यता के लिए यह जानी जाती है, जिसकी खोज 1921 में दयाराम साहनी ने की थी। दयाराम साहनी ने की थी। चलिए आंसर कीजिएगा, क्या हो जाएगा बताएंगे जल्दी से, क्या होगा? उत्तर प्रदेश। यदि हम इस स्थल की बात करते हैं तो यह कहां पर है? यह है कहां पर? यह है उत्तर प्रदेश में। The next हमारा अगला क्वेश्चन कि भाई निम्नलिखित में से कौन से संगीतकार बांसुरी से जुड़े हैं? आंसर कीजिएगा, कौन से संगीतकार बांसुरी से जुड़े हैं यह आपको बताना है। आंसर कीजिएगा, जो आपको ऑप्शन दिए गए हैं इसके अकॉर्डिंग आपको बताना है कि भाई कौन से संगीतकार हैं जो कि बांसुरी से जुड़े हुए हैं। चलिए बताएंगे।
जी बिल्कुल शनि रैना, बिल्कुल बिल्कुल, ये आप लोगों की रेलवे के लिए क्लासेस चल रही हैं। सुबह में जो कि आपकी मैथ की क्लास चलती है आठ बजे, नौ बजे रीजनिंग की, दस बजे जीके जीएस की और ग्यारह बजे चलती है आपकी साइंस की क्लास। चलिए आंसर कीजिएगा, क्या हो जाएगा? हरिप्रसाद चौरसिया। क्या हो जाएगा? हरिप्रसाद चौरसिया। यदि हम गिरिजा देवी की बात करते हैं तो यह गायिका, यह गायिका है जो कि बनारस घराने से बिलोंग करती हैं। ठीक है, अरविंद पारिख की बात करते हैं तो यह सितार वादक के लिए जाने जाते हैं, सितार वादक। और भाई तानसेन की बात कर लेते हैं तो भाई यह भी एक गायक के लिए जाने जाते हैं। कौन? तानसेन। आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे आपका? थर्ड ऑप्शन। ठीक है, क्या हो जाएगा? थर्ड ऑप्शन जो कि है यह हमारा सही आंसर अपना रहेगा। क्लियर? अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। The next answer कीजिएगा, निम्न में से कौन सा शास्त्रीय नृत्य नहीं है? आंसर कीजिए। जो क्लासिकल डांस है, हमने कल भी क्वेश्चन किया था इसके ऊपर। क्लासिकल डांस फॉर्म की बात करते हैं तो भारत में कितने क्लासिकल डांस फॉर्म है? आठ क्लासिकल डांस फॉर्म है, जो कि भारत के संगीत नाटक अकादमी के द्वारा इन्हें भारत के शास्त्रीय नृत्यों के रूप में मान्यता दी हुई है। और आपसे अक्सर क्वेश्चन में इस तरह का ही क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि निम्न में से कौन सा शामिल है या फिर निम्न में से कौन सा शामिल नहीं है। चलिए आंसर कीजिएगा, क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही। देखो कथक की बात करते हैं, कहां पर? यह उत्तर प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है। कुचिपुड़ी की बात कर लेते हैं, आंध्र प्रदेश का है। ओडिसी की बात कर लेते हैं तो ओडिशा का ही है। ठीक है, क्या हो जाएगा यहाँ पे? गरबा। गरबा की बात करते हैं तो यह नवरात्रि, यह नवरात्रि के समय में होता है और कहां पर? गुजरात राज्य में। किससे संबंधित है? यह एक लोक नृत्य है जो कि गुजरात राज्य से संबंधित है। आंसर क्या हो जाएगा? Third option. The next अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं कि भाई निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? आंसर कीजिएगा। एक तरफ आप लोगों को विटामिन्स के नाम दिए गए हैं और उनके सामने आपको उनके स्रोत के नाम दिए गए हैं, यानी कि जिन जो कि उन विटामिन्स के मुख्य स्रोत हैं। अब बताएंगे आप लोग कि कौन सा यहाँ पर आपको सही नहीं दिया गया है। जी बिल्कुल, वर्मा बिल्कुल सही, डांडिया हुआ, भवई हुआ, बिल्कुल सही बात है, यह गुजरात से संबंधित है। चलिए आंसर करेंगे, क्या हो जाएगा? देखो विटामिन बी सिक्स की बात करते हैं, धान के चोकर से मिलता है, है ना। विटामिन डी की बात करते हैं, कार्ड हुआ, मछली का तेल, इससे यह मिलता है, बिल्कुल सही है। और विटामिन सी की बात करते हैं तो नींबू, है ना। और विटामिन के सामने संतरा, संतरा की बात करते हैं तो इससे, इससे मिलता है विटामिन सी, ना कि इससे विटामिन ए मिलता है। ठीक है, क्या हो जाएगा?
इसकी अगर हम बात करते हैं तो यह विटामिन सी का मुख्य स्रोत है, ना कि विटामिन ए का। विटामिन ए की बात करते हैं तो यह मिलता है आपका किससे? शर्करा। क्या हो जाएगा? इसकी अगर हम बात करते हैं तो यह आपका, सॉरी, शकरकंद से यह हमें मिलता है, शरबत से मिलता है, है ना, मक्का से मिलता है और मक्का से मिलता है और गाजर से, ईटीसी। यह सभी के सभी आपके विटामिन ए के मुख्य स्रोत के रूप में जाने जाते हैं। तो याद रखिएगा, इन्होंने हमें सी ऑप्शन सही नहीं दिया है, बाकी सभी सही सम्मिलित हैं। और विटामिन के ऊपर आपके बहुत क्वेश्चन आते हैं, मतलब बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये आपका साइंस का। कौन सा उपन्यास अंतरराष्ट्रीय बुकर पुरस्कार के लिए चुने जाने वाला पहला हिंदी उपन्यास बन गया, बताएंगे। एक होता है आपका इंटरनेशनल बुकर प्राइज, जिसके बारे में आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है, बुकर प्राइज, ठीक है, और एक होता है बुकर प्राइज, दोनों अलग अलग हैं। जो इंटरनेशनल बुकर प्राइज है, ठीक है, जो कि बफरिंग हो रही है क्लास में? नहीं, बफरिंग तो नहीं हो रही है, झूठ बोल रहे हो। रेत की समाधि बिल्कुल सही है। चलिए तो देखते हैं यहाँ पे इंटरनेशनल बुकर प्राइज के बारे में आप लोग को बता रही थी। इसकी जो शुरुआत है, इसकी शुरुआत की बात करते हैं तो कब हुई है? 2005 में इसकी शुरुआत हुई है, है ना। और किसके द्वारा यह दिया जाता है? यह दिया जाता है मैन ग्रुप के द्वारा, मैन ग्रुप के द्वारा दिया जाता है। इसमें प्राइज मनी क्या दी जाती है? तो इसमें प्राइज मनी के तौर पर, प्राइज मनी के तौर पर इसमें पचास हजार पाउंड में प्राइज मनी दी जाती है। बट इसमें क्या होता है कि जो उपन्यास जिसे कि इंटरनेशनल बुकर प्राइज दिया जा रहा है, वो दिया तो इंग्लिश वाले वर्जन में ही जाता है नोवेल को, बट जरूरी नहीं है कि वह मूल भाषा से इंग्लिश में लिखा हुआ हो, ठीक है। उसका ट्रांसलेशन वर्जन इंग्लिश है तो उसको इंग्लिश वाले को उसको मिल जाएगा, चाहे मूल रूप से वह किसी भी भाषा में, अरबी में, फारसी में, हिंदी में, किसी में भी क्यों ना लिखा गया हो, ठीक है। लेकिन जो बुकर प्राइज जो होता है, मैन बुकर प्राइज, वो मूल रूप से जो इंग्लिश में ही लिखा हुआ नोवेल होता है उसको दिया जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। अब यहाँ पे हम लोग बात करते हैं तो टॉम ऑफ सैंड, यह सबसे पहला हिंदी उपन्यास है जिसके इंग्लिश वर्जन को इंटरनेशनल बुकर प्राइज दिया गया है। इसकी लेखिका कौन है? श्री गीतांजलि। कौन है? श्री गीतांजलि इसकी लेखिका है। और इसकी ट्रांसलेटर कौन है जिन्होंने की इसे, जिन्होंने की इसे इंग्लिश में ट्रांसलेट किया है? बताओगे इसके ट्रांसलेटर कौन है?
आंसर कीजिए, यदि हम इसके ट्रांसलेटर की बात करते हैं तो किसने इसे इंग्लिश में ट्रांसलेट किया था? और जो प्राइज मनी होती है ना, वह जिसने उस नोवेल को लिखा है, यानी कि एक ओरिजिनल राइटर और जिसने उसे ट्रांसलेट किया है, दोनों में ही 50-50% डिवाइड होती है। जैसे कि पचास हजार पाउंड में प्राइज मनी दी गई है तो पच्चीस हजार की जो पाउंड मनी है वह दी गई है गीतांजलि को, और पच्चीस हजार पाउंड में ही दी गई है प्राइज मनी किसे? डेजी, डेजी रॉकवेल्ट। बिल्कुल सही है, क्या हो जाएगा यहाँ पे? डेजी रॉकवेल्ट, याद रखिएगा, इन्होंने इसे इंग्लिश में ट्रांसलेट किया था। नाम याद रखिएगा, दोनों का ही नाम आपको याद होना चाहिए, ठीक है। चलिए भी अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। नेक्स्ट आंसर कीजिएगा। चलिए आंसर कीजिएगा, बताएंगे क्या आंसर हो जाएगा। तो क्वेश्चन है भाई हमारा कि निम्न में से कौन सी गैस उत्कृष्ट गैस नहीं है। उत्कृष्ट गैस की बात करते हैं तो जो आपकी सारणी है उसमें दाहिने, दाहिना जो कि स्तंभ है उस और जो कि आपकी छह गैसेस दी गई है, ठीक है, वह कैसी है? वह उत्कृष्ट गैस है। कैसी गैस है? वह उत्कृष्ट गैस है। अब जल्दी से इनमें से मुझे ये बताइए कि कौन सी आपकी उत्कृष्ट गैस नहीं है। आंसर कीजिएगा, चलिए जल्दी से बताएंगे। चलिए सबसे पहले तो याद रखिएगा, उत्कृष्ट गैस वह होती है जो किसी से क्रिया नहीं करती है, किसी से क्रिया नहीं करती हैं। और इनमें से अगर हम बात करें जो उत्कृष्ट गैस नहीं है वह है ऑक्सीजन। कॉस ऑक्सीजन जो कि है वह क्रिया करती है और वह दाहिना जो कि स्तंभ है उसके छह गैसेस में नहीं आती है। इन छह गैसेस की बात करते हैं तो हीलियम है, ऑर्गन है, नियोन है और जिनोन है, ठीक है, साथ ही रेडोन है और कौन सी है? क्रिप्टोन। क्या हो जाएगा यहाँ पे? क्रिप्टोन। ये गैसेस हैं, ठीक है, याद रखिएगा ये छह गैसेस हैं जो कि आपकी उत्कृष्ट गैसेस के लिए जानी जाती हैं। तीन तो ये नाम दिए गए हैं और तीन ही ये नाम है गैसेस के। चलिए अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं कि भारत में आपदा प्रबंधन के लिए राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन विभाग गृह मंत्रालय में एक नोडल विभाग है और राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का पदेन अध्यक्ष कौन है, ये आपको बताना है। बताएंगे। चलिए आंसर कीजिएगा जल्दी से, क्या हो जाएगा यहाँ पे बताएंगे आप लोग कौन इसका अध्यक्ष होता है।
चलिए, क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही, क्या हो जाएगा? जो देश के प्रधानमंत्री होते हैं वह इसके अध्यक्ष होते हैं, ठीक है। और यदि हम एन डी एनडीडीएम की बात करते हैं, है ना, इसकी स्थापना कब की गई है? इसकी स्थापना की गई है 2005 में। और इसके जो सदस्य होते हैं, इसके जो सदस्य होते हैं वह आठ राज्यों के मंत्री रहते हैं। क्या रहते हैं? आठ राज्यों से मंत्री यहाँ पर रहते हैं। द नेक्स्ट है हमारे, यानी कि आठ सदस्य होते हैं जो राज्यों के मंत्री रहते हैं, ठीक है। आठ सदस्य होते हैं जो कि राज्यों के मंत्री आते हैं। द नेक्स्ट हमारा अगला क्वेश्चन आंसर कीजिएगा कि सिमलीपाल टाइगर रिजर्व किस राज्य में स्थित है, बताना है आप लोगों को। सिमलीपाल टाइगर रिजर्व यह कहां पर स्थित है, आंसर कीजिएगा। यह भाई कहां पर स्थित है सिमलीपाल टाइगर रिजर्व? तो कहां पर स्थित है? यह स्थित है ओडिशा में, ठीक है। ओडिशा के दो ही नेशनल पार्क हैं, एक तो है सिमलीपाल और एक है भीतरकनिका। तो इनके टाइगर रिजर्व के बारे में पूछा जाए या नेशनल पार्क के बारे में पूछा जाए, आपका आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? ओडिशा। अच्छा, हाल ही में फिफ्टी थर्ड नंबर के टाइगर रिजर्व को अनाउंस कर दिया गया है। हम जो गुरु घासीदास के बारे में पढ़ रहे थे वह फिफ्टी थर्ड नंबर का टाइगर रिजर्व था, है ना, लेकिन वह नामित किया हुआ था, ना कि पूर्ण रूप से उसे घोषित किया हुआ था। बट हाल ही में फिफ्टी थर्ड नंबर का जो टाइगर रिजर्व घोषित किया गया है उसे पूर्ण रूप से एज अ टाइगर रिजर्व का दर्जा दे दिया गया है। आपको बताना है कि वह कौन सा टाइगर रिजर्व है। चलिए आंसर कीजिएगा, क्या हो जाएगा, बताएंगे कौन सा है? रानीपुर। एस के वर्मा बिल्कुल सही है, उत्तर प्रदेश का रानीपुर, याद रखिएगा। क्या हो जाएगा? उत्तर प्रदेश का रानीपुर, फिफ्टी थर्ड नंबर का, ठीक है। गुरु घासीदास हुआ, यह नामित किया हुआ टाइगर रिजर्व है, जिसे अभी पूरी तरह से टाइगर रिजर्व का दर्जा नहीं मिला है। तो फिफ्टी थर्ड वाला याद रखना रानीपुर है उत्तर प्रदेश का। बाकी सबसे ज्यादा टाइगर्स की बात की जाए तो लास्ट टाइम जो टाइगर्स की काउंटिंग की गई है 2018 के अनुसार, ठीक है, 2018 के अनुसार सबसे ज्यादा टाइगर्स जो हैं वह मध्य प्रदेश में है, जहां पे कि 526 है। और यह फोर्थ नंबर की टाइगर्स की गणना की गई थी। चार वर्षों के अंतराल में टाइगर्स की गणना की जाती है। वर्ल्ड में अगर बात करें तो सबसे ज्यादा जो टाइगर्स की संख्या है, लगभग 80% आबादी टाइगर्स की भारत में ही है। अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। Durgapur iron and steel power plant किस राज्य में स्थित है, यह आपको बताना है। आंसर कीजिएगा, क्या हो जाएगा?
चलिए भाई आंसर करेंगे क्वेश्चन में क्या अपना आंसर रहेगा। हाँ फोर्थ नंबर का है, बिल्कुल सही कहा। चलिए यह फोर्थ नंबर का है उत्तर प्रदेश में tiger reserve. Durgapur iron and steel power plant किस राज्य में यह स्थित है? आंसर कीजिएगा क्या रहेगा, किस राज्य में यह स्थित है बताना है। पश्चिम बंगाल, बिल्कुल सही। दुर्गापुर की अगर बात करते हैं कहां पर है? पश्चिम बंगाल में। तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे आपका? पश्चिम बंगाल में, जहां पे कि ममता बनर्जी मुख्यमंत्री और ला गणेशन यहाँ पर गवर्नर है। जगदीप धनखड़ पहले पश्चिम बंगाल के ही गवर्नर थे, जो कि अब हमारे उपराष्ट्रपति हैं। चलिए क्वेश्चन पर आ जाते हैं। नेक्स्ट, एनटीपीसी की सिंगरौली स्थित इकाई के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा से कथन सही है? आंसर कीजिएगा। दो कथन यहाँ पे आप लोगों को दिए गए हैं और आप लोगों को इनको पढ़ना है और आंसर बताना है क्या हमारा आंसर यहाँ पे रहेगा। चलिए बताएंगे जल्दी से क्या भाई अपना आंसर हमारा यहाँ पे रहेगा। आंसर कीजिए जल्दी से, क्या हो जाएगा बताएंगे, क्या भी अपना आंसर हमारा यहाँ पे रहेगा फटाफट से, क्या हो जाएगा जल्दी से। ओनली टू, ओके। यह छत्तीसगढ़ राज्य के उत्तरी भाग में स्थित है। दूसरा है कि यह एनटीपीसी की सबसे पुरानी इकाई है, तो बिल्कुल सही बात है। इसकी अगर हम बात करते हैं, यह एनटीपीसी की सबसे पुरानी इकाई है, ठीक है। बट अगर हम इसकी बात करें कि यह किस राज्य में स्थित है, तो कहां पर स्थित है बताओ। अच्छा पैशन, चले याद रखना 1977 में, 1977 में इसकी स्थापना की गई थी, ठीक है। और यह कहां पर स्थित है? कुमारी प्रीति सर ब्लॉक कर दो इसको, अब पवन को ही याद करना सीधा तुम, ठीक है। चलिए, क्लास को डिस्टर्ब करने वाले लोगों से समझ नहीं आता कि भाई तुम लोगों का भविष्य क्या है। चलिए जल्दी से बताएंगे क्वेश्चन में आंसर करके क्या हो जाएगा फटाफट से, क्या भाई अपना आंसर यहाँ पे हमारा रहेगा बताएंगे जल्दी से। इसकी अगर बात करते हैं तो यह कहां पर स्थित है यह आपको बताना है। आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा। एमपी में नहीं, यूपी में, उत्तर प्रदेश के सोनभद्र जिले में यह स्थित है। उत्तर प्रदेश के सोनभद्र जिले में यह स्थित है, ठीक है। तो इसलिए क्या हो जाएगा आपका जो ए ऑप्शन है यह आपका गलत रहेगा। चलिए क्वेश्चन पर आ जाते हैं कि निम्नलिखित में से किस व्यक्ति ने मूल अधिकारों को हमारे लोगों के लिए एक प्रतिज्ञा तथा सभ्य विश्व के साथ किया गया समझौता कहा था? आंसर करेंगे क्या हो जाएगा।
विश्व के साथ किया गया समझौता कहा था, बताएंगे क्या आंसर रहेगा यहाँ पे हमारा, किसने कहा था, किसने कहा था, आंसर कीजिएगा। यह जो स्टेटमेंट है किसके द्वारा दिया गया है? हमारे लोगों के लिए एक प्रतिज्ञा तथा स्तंभ तथा सभ्य, सॉरी सभ्य विश्व के साथ किया गया समझौता कहा था। किसने कहा था? हमारे देश के सबसे पहले उपराष्ट्रपति। इनकी अगर बात करते हैं तो यह देश के सबसे पहले उपराष्ट्रपति रहे हैं और दूसरे नंबर के देश के राष्ट्रपति रहे हैं, जो कि 1967, अ, 62 से लेकर के 67 तक देश के राष्ट्रपति बने थे दूसरे नंबर के, ठीक है। और इन्हें 1931 में, 1931 में इन्हें नाइटहुड की उपाधि दी गई थी, इन्हें नाइटहुड की उपाधि दी गई थी, याद रखिएगा, ठीक है। इसके साथ ही हमारे भारत में सबसे पहली बार जो कि भारत रत्न दिए गए थे तीन लोगों को, उनमें से एक थे कौन? सर्वपल्ली राधाकृष्ण। और इन्हीं का ही जन्म दिवस 5 सितंबर को जो होता है वह हमारे देश में मनाया जाता है राष्ट्रीय शिक्षक दिवस के रूप में, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद देश के सबसे पहले राष्ट्रपति थे। मैंने कहा है कि सर्वपल्ली राधाकृष्ण देश के दूसरे राष्ट्रपति और पहले उपराष्ट्रपति रहे हैं। चलिए क्वेश्चन पर आ जाते हैं, आंसर कीजिएगा कि निम्नलिखित में से कौन सा एक कोको का प्रमुख उत्पादक देश नहीं है। आंसर कीजिएगा, क्या हो जाएगा? कौन सा एक प्रमुख उत्पादक नहीं है, बताएंगे। कोको बीन्स का, कोको बीन्स का कौन सा एक प्रमुख उत्पादक देश नहीं है, ठीक है, क्या हो जाएगा यहाँ पे? घाना की बात करते हैं तो सबसे ज्यादा यह उत्पादन करता है, सबसे ज्यादा अफ्रीका अफ्रीका महाद्वीप में ना सबसे ज्यादा उत्पादन होता है कोको बीन्स का, ठीक है। इसके साथ ही आइवरी कोस्टा में होता है, कैमरून में होता है, लेकिन यह एक मुख्य उत्पादक देशों में नहीं आता है, जो कि क्या हो जाएगा? लातविया अपना आंसर हो जाएगा। स्टैच्यू ऑफ पीस भारत के किस राज्य में अवस्थित है, बताइए। स्टैच्यू ऑफ यूनिटी के बारे में नहीं पूछा गया है, स्टैच्यू ऑफ पीस के बारे में पूछा गया है, बताएंगे क्या आंसर हो जाएगा। स्टैच्यू ऑफ पीस आंसर करेंगे, क्या हो जाएगा भाई आंसर हमारा, बताएंगे क्या आंसर हमारा रहेगा। आपने विजय वल्लभ, विजय वल्लभ सुरीश्वर के बारे में सुना है? सुरीश्वर यह एक जैन भिक्षुक रहे हैं, यानी कि जैन साधु, यह एक जैन साधु रहे हैं और इनकी एक सौ इक्यावनवीं जयंती पर, एक सौ इक्यावनवीं जयंती पर स्टैचू ऑफ पीस का निर्माण किया गया था। और यह कहां पर स्थित है? यह है राजस्थान में। तो क्या आंसर हो जाएगा इसकी अगर बात की जाएगी कि भाई यह राजस्थान में स्थित है। बाकी स्टैचू ऑफ यूनिटी के बारे में सभी जानते ही हैं, वर्ल्ड में सबसे टॉलेस्ट स्टैचू है जो कि सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की मूर्ति है और गुजरात में नर्मदा नदी के किनारे पर स्थित है।
निम्नलिखित में से निम्नलिखित राज्यों के गठन पर विचार कीजिए तथा इन्हें कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए। चलिए आंसर कीजिए, क्या हो जाएगा? आसान क्वेश्चन है और मुझे लगता है कि आप लोग इजीली कर पाएंगे। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा, बताएंगे भाई क्या अपना आंसर हमारा यहाँ पे रहेगा, फटाफट से क्या हो जाएगा, क्या अपना आंसर हमारा यहाँ पे रहेगा, बताएंगे। चलिए फटाफट से कमेंट्स नहीं पढ़ते। हाँ जी, क्योंकि मैं पढ़ाने पर फोकस कर रही हूँ तो मैंने सोचा कि कमेंट से थोड़ा सा दूरी बना लेते हैं। बताइए, यदि हम गोवा राज्य की बात करते हैं तो 1987 अधिनियम के तहत इसका गठन किया गया था, है ना। तेलंगाना की बात कर लेते हैं, ये तो याद ही है सभी को कि 2 जून 2014 में आंध्र प्रदेश से अलग हुआ था। झारखंड की बात कर लेते हैं, यह है 2000 में, नवंबर में 2000 में यह है बिहार से अलग हुआ था। हरियाणा राज्य की बात करते हैं तो 1966 जब पंजाब के पुनर्गठन का अधिनियम आया था 1966 में, तब यह इसे अलग किया गया था, जो कि देश का सत्रहवां राज्य यह बना था, हरियाणा राज्य सत्रहवां राज्य यह बना था। अब इसके अकॉर्डिंग आप लोग क्रम में लगा दीजिए। सबसे पहले क्या आ जाएगा, फोर आ जाएगा। आपको कौन से ऑर्डर में दिया गया है, अच्छा काल के क्रम में लगाना है, तो सबसे पहले क्या आ जाएगा यहाँ पे, हरियाणा राज्य, दूसरे नंबर पर आ जाएगा गोवा राज्य, और फिर यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा थर्ड यानी कि झारखंड, और फिर हो जाएगा आपका तेलंगाना राज्य। तो कौन सा आंसर यहाँ पे हमारा सही रहेगा, सेकंड वाला। ठीक है, क्या हो जाएगा सेकंड ऑप्शन जो कि है यह अपना सही आंसर रहेगा। चलिए the next है कि भारत में थोक मूल्य सूचकांक के आंकड़े निम्नलिखित में से कौन सा संस्थापन कार्यालय जारी करता है, बताएंगे। थोक मूल्य सूचकांक के यदि हम आधार वर्ष की बात करते हैं, इसका आधार वर्ष क्या है, याद है किसी को? अभी शायद मैंने लास्ट टू डेज में ही आपको लास्ट सेकंड डे मैंने आप लोगों को कराया था आधार वर्ष के बारे में। उपभोक्ता का आधार वर्ष क्या है, उपभोक्ता मूल्य सूचकांक का, साथ ही थोक मूल्य सूचकांक का आधार वर्ष क्या है, 2011 से 12। ठीक है, और कौन जारी करता है यह आपको बताना है, कौन सा संस्थान या फिर कार्यालय जारी करता है, तो वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय। ठीक है, याद रखिएगा। क्या हो जाएगा सेकंड ऑप्शन अपना आंसर यहाँ पे रहेगा। The next है यहाँ पे कुछ इंस्टीट्यूट के नाम आपको यहाँ पर दिए गए हैं, ठीक है, और उसके सामने आपको दिए गए हैं उनकी स्थिति, जहां पर उनकी स्थिति है। आपको यहाँ पे बताना है कि कौन सा सही सुमेलित नहीं है। आंसर कीजिएगा। चलिए बताइए कौन सा भाई सही सुमेलित नहीं है, आंसर कीजिए जल्दी से, क्या हो जाएगा, क्या अपना आंसर हमारा यहाँ पे रहेगा, बताएंगे आप लोग फटाफट से। क्या भाई अपना आंसर रहेगा हमारा, चलिए पढ़िएगा चारों ऑप्शन को और फिर आपको बताना है आंसर हमारा क्या भाई यहाँ पे अपना रहेगा, बताइए जल्दी से। चलिए देख लेते हैं अंतरराष्ट्रीय अंतरराष्ट्रीय सस्य वानिकी अनुसंधान केंद्र यह कहाँ स्थित है? नैरोबी में। भारतीय वन प्रबंधन संस्थान की बात करते हैं तो यह कहाँ पर स्थित है? भोपाल में। यह भी आपका सही है, ठीक है। और यदि हम केंद्रीय केंद्रीय सस्य वानिकी वानिकी अनुसंधान संस्थान की बात करते हैं तो यह कहाँ पर स्थित है? यह बांदा में आपको दिया गया है। और टाटा ऊर्जा अनुसंधान संस्थान की बात करते हैं तो यह कहाँ पर है? यह है नई दिल्ली में। क्या हो जाएगा? आपका थर्ड ऑप्शन गलत है और आपको ये बताना है कि यह एक्चुअल में कहाँ पर स्थित है, बताइए, बताएंगे क्या हो जाएगा। इसकी अगर हम बात करते हैं तो यह बांदा में नहीं है बल्कि कहां पर है? झांसी में है। क्या हो जाएगा? यह बांदा में स्थित नहीं है बल्कि यह झांसी में स्थित है। तो क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या हो जाएगा? थर्ड ऑप्शन, ठीक है। क्या हो जाएगा? थर्ड ऑप्शन जो कि है यह अपना सही आंसर हमारा रहेगा। अप्रैल 2022 में डीआरडीओ और भारतीय सेना द्वारा किस रॉकेट सिस्टम का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया है? बताएंगे। पृथ्वी फर्स्ट, पिनाका एमके फर्स्ट या फिर धनुष या फिर पृथ्वी सेकंड, बताइए। भारतीय सेना के द्वारा है ना रॉकेट सिस्टम का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया है, बताएंगे क्या आंसर रहेगा यहाँ पे। आंसर कीजिए क्या हो जाएगा, बताएंगे भाई क्या अपना आंसर हमारा यहाँ पे रहेगा जल्दी से क्वेश्चन में। चलिए चलिए क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही, पिनाका एम के फर्स्ट का परीक्षण किया गया है। इसकी अगर हम बात करते हैं तो यह आपके रॉकेट लॉन्चर के लिए जाना जाता है जो कि 44 सेकंड में 12 रॉकेट को दाग सकता है, ठीक है। साथ ही इसका जो परीक्षण किया गया है कहां पर किया गया है? पोखरण में किया गया है। और पोखरण के बारे में याद रखना, यह कहां पर है? राजस्थान में है। यह कहां पर है? राजस्थान में है। The next है, निम्नलिखित में से कौन भारत के प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष थे? आंसर कीजिएगा। और वर्तमान समय में कौन है? बताइए। सबसे पहले अध्यक्ष कौन रहे हैं और वर्तमान समय में कौन है? बताएंगे जल्दी से क्या हो जाएगा। सबसे पहले कौन रहे हैं और वर्तमान समय में कौन है, यह भी आपको बताना है। आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा, बताएंगे भाई क्या अपना आंसर हमारा यहाँ पे रहेगा। चलिए चलिए, सबसे पहले कौन रहे हैं? सबसे पहले रहे हैं केसी नियोगी। क्या हो जाएगा? केसी नियोगी। इसके साथ ही यदि हम वित्त आयोग के लिए आर्टिकल की बात करते हैं तो आर्टिकल 280 के तहत फाइनेंस कमीशन ऑफ इंडिया का गठन किया जाता है। दूसरे नंबर के वित्त आयोग के अध्यक्ष रहे हैं कौन? संथानम। और तीसरे नंबर के वित्त आयोग के अध्यक्ष रहे हैं कौन? सॉरी, यहाँ पे कौन रहे हैं? चंदा, जो कि आपको फोर्थ ऑप्शन में दिया गया, ये तीसरे नंबर के रहे हैं। मन्नार की बात कर लेते हैं, यह फोर्थ नंबर के वित्त आयोग के अध्यक्ष रहे हैं। और अगर हम वर्तमान समय में बात करते हैं तो कौन है? एन के सिंह। एन के सिंह है, जो कि वर्तमान समय में वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं। इसके आर्टिकल के बारे में भी याद रखिएगा, आर्टिकल 280 के तहत में भारत में फाइनेंस कमीशन ऑफ इंडिया का गठन किया जाता है। चले पवन, ओके, द नेक्स्ट अगले क्वेश्चन का आंसर कीजिएगा भाई। क्या हो जाएगा? विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है बताएंगे। विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है बताइए, कब मनाया जाता है? तो यह 16 सितंबर को मनाया जाता है। The next है कि कौन से संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा मतदान की आयु को 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दिया गया था, बताएंगे। कौन से संशोधन के तहत में जो कि वोटिंग एज है वह वह 21 से घटा सॉरी घटा करके कितनी कर दी गई थी? 18 कर दी गई थी। बताएंगे क्या आंसर हो जाएगा यहाँ पे, आंसर कीजिएगा। क्या भी अपना आंसर हमारा यहाँ पे रहेगा बताएंगे आप लोग। चलिए सिक्सटी फर्स्ट बिल्कुल सही। और यह किस वर्ष में किया गया था? किस वर्ष में यह किया गया था? इकसठवां संविधान संशोधन। एक तो छियासीवां संविधान संशोधन जिसके माध्यम से छह से चौदह वर्ष के छह से चौदह वर्ष के बच्चों को कंपलसरी शिक्षा का प्रावधान ऐड किया गया था और माता-पिता के कर्तव्य के रूप में वह फंडामेंटल ड्यूटीज में ग्यारहवीं ड्यूटीज में ऐड किया गया था और साथ ही फंडामेंटल राइट्स में वह आर्टिकल 21 के ए में ऐड किया गया था, तो उसके बारे में भी याद रखिएगा। चलिए बताएंगे जल्दी से क्या अपना आंसर रहेगा। द नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर भी आएंगे हम लोग, क्या हो जाएगा हमारा आंसर बताएंगे। चलिए चलिए अगले भी क्वेश्चन का आंसर कीजिएगा, क्या अपना भी आंसर हमारा यह रहेगा। चलिए 1988 में किया गया था, 1988, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। द नेक्स्ट आंसर कीजिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा रोग मच्छर वाहित नहीं है बताएंगे। कौन सा रोग मच्छर वाहित नहीं है, आंसर कीजिएगा।
डेंगू ज्वर या फिर फाइलेरियासिस या फिर निद्रा रोग या फिर मलेरिया बताएंगे। जो मच्छर वाहित नहीं है, यानी कि मॉस्किटो से बोर्न नहीं होता, कौन सा है? यह है निद्रा रोग। ये निद्रा रोग जो कि है यह अपनी इच्छा से होता है। आप जितनी चाहें उतनी अपनी निद्रा बढ़ा सकते हैं और ज्यादा सोना एक रोग ही होता है। खैर एग्जाम्पल के तौर पर याद रखिएगा। तो ये मच्छरों का इसमें कोई कसूर नहीं है, यह आप ही की स्वेच्छा से है। तो चलिए बिल्कुल सही है मिशन, आपने बिल्कुल सही कहा। चलिए the next अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा कि 2011 की जनगणना के अनुसार किस राज्य का जनसंख्या घनत्व सबसे कम था, बताएंगे। सैंड फ्लाई, बिल्कुल सही कहा, सैंड फ्लाई मक्खी से होता है निद्रा रोग, बिल्कुल सही बात है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। The next answer कीजिएगा। वैसे मजाक कर रही थी, ये मत सोचना कि वो निद्रा रोग रियल ही है, मैंने मजाक में बताया था आप लोगों को। The next अगले क्वेश्चन का आंसर कीजिएगा। 2011 की जनगणना के अनुसार किस राज्य का जनसंख्या घनत्व सबसे कम है? सबसे कम किसका है? अरुणाचल प्रदेश का है। यहाँ की अगर बात करते हैं तो 17 लोग एक किलोमीटर स्क्वायर में निवास करते हैं। सबसे ज्यादा की बात की जाएगी तो सबसे ज्यादा कहाँ पर है? सबसे ज्यादा है बिहार राज्य में। कहाँ पर है? बिहार राज्य में है, जहां पर कि 1106 लोग हैं जो कि एक किलोमीटर स्क्वायर में निवास करते हैं। तो सबसे ज्यादा बिहार में और सबसे कम अरुणाचल प्रदेश में। निम्नलिखित में से भारत के पूर्वी तट पर स्थित सबसे बड़ी लैगून झील कौन सी है, बताएंगे, जो कि पूर्वी तट पर स्थित है। आंसर कीजिए क्या हो जाएगा? पुलिकट झील है, चिलिका झील है, या कोलेरू है, या फिर काली वेली है। तो क्या हो जाएगा? भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील, यानी कि जो कि लेगून झील है एक, कौन सी है? चिलिका झील है सबसे बड़ी, ये फर्स्ट नंबर पर सबसे बड़ी, और कहां पर है? उड़ीसा राज्य में यह स्थित है। दूसरे नंबर की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है पुलिकट झील, जो कि आंध्र प्रदेश प्लस तमिलनाडु के तमिलनाडु से अपना यह सीमा जो कि है वह शेयर करती है, ठीक है। और यह पुलिकट लेक जो है, आपने सुना है ना, श्री हरिकोटा द्वीप, श्री हरिकोटा द्वीप, जहां पे कि सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र बना हुआ है, यह पुलिकट झील के ही किनारे पर पड़ता है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा कि यह भारत की दूसरे नंबर की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है। The next अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? यहाँ पर एक तरफ आप लोगों को कुछ प्रावधान यानी कि प्रोविजंस दिए गए हैं और उनके स्रोत जिन देशों से हमने वह लिए हैं उनके बारे में दिया गया है। आपको बताना है कि कौन सा यहाँ पर सुमेलित नहीं है। आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा, कौन सा भाई यहाँ पर आपको सुमेलित नहीं दिया गया है, यह आपको बताना है। बताएंगे क्या आंसर हो जाएगा, कौन सा यहाँ पे आपको सुमेलित नहीं दिया गया है। आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा, चलिए बताएंगे।
क्या भी अपना आंसर हमारा यहाँ पे रहेगा? सी सी ओके। मौलिक अधिकार की बात कर लेते हैं, फंडामेंटल ड्यूटीज कहाँ से ली है? अमेरिका देश से ली गई है। राज्य के नीति निदेशक तत्व की बात करते हैं, आयरलैंड से लिए गए हैं। केंद्र की अवशिष्ट शक्तियां कहाँ से? ऑस्ट्रेलिया से नहीं ली गई हैं, बल्कि कहाँ से ली गई हैं? आंसर कीजिए। The next है कि आपातकाल के दौरान मौलिक अधिकारों का निलंबन कहाँ से? जर्मन देश से लिया गया है। और अगर हम केंद्र की अवशिष्ट शक्तियों की बात करते हैं तो यह कनाडा देश से ली गई है, ना कि यह ऑस्ट्रेलिया से ली गई है। इसलिए क्या हो जाएगा कि सी ऑप्शन आपका गलत दिया गया है। निम्नलिखित में से किस वर्ष में भारत सरकार द्वारा पर्यावरण संरक्षण अधिनियम पारित किया गया? बताएंगे। ये रिपीट होने वाला क्वेश्चन है और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, सीधा सीधा आपसे ये वाला क्वेश्चन पूछा जाता है जिसमें कि आपसे पर्यावरण संरक्षण अधिनियम पारित के बारे में पूछा जाता है। आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा, बताएंगे भाई क्या अपना आंसर हमारा यहाँ पे रहेगा। किस वर्ष में किया गया था? 1986 में किया गया था। ठीक है, क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा एलपीजी का मुख्य अवयव है? आंसर कीजिएगा। लिक्विड पेट्रोलियम गैस है ना, बताएंगे क्या आंसर रहेगा? आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा? एलपीजी का मुख्य अवयव कौन सी आ, कौन सा मुख्य अवयव है इनमें से, यह आपको बताना है। फटाफट से आंसर कीजिएगा। दो गैसेस हैं जो कि इसके मुख्य अवयव हैं, एक तो है ब्यूटेन, क्या हो जाएगा ब्यूटेन, और एक है प्रोपेन, है ना, जो कि सी थ्री एच एट से इसे, इस फॉर्मूले से इसे डिनोट किया जाता है। ठीक है, प्रोपेन को। और अगर हम ब्यूटेन की बात करें तो इसका फॉर्मूला बताओगे आप लोग क्या है? ब्यूटेन, ब्यूटेन के अगर हम फॉर्मूले की बात करें तो ब्यूटेन का फॉर्मूला क्या है बताओगे? हाँ, घनत्व की देखो वही है, अगर सबसे ज्यादा जनसंख्या घनत्व पूछा जाएगा तो बिहार है, बाकी सबसे ज्यादा जो पॉपुलेशन है, पॉपुलेशन है वह उत्तर प्रदेश राज्य में है। और केंद्र शासित प्रदेश में बात करेंगे तो सबसे ज्यादा घनत्व कहां पर है? दिल्ली में है। ठीक है, और सबसे कम अरुणाचल प्रदेश में। चलिए आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा इसका फॉर्मूला मैंने आपसे पूछा है। विनोद बिल्कुल सही है, क्या हो जाएगा? C four H ten, C four H ten. ठीक है, याद रखिएगा। बाकी भाई ये अपना आज का लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है, और आप लोग अभी भी मिशन वर्दी बैच को ज्वाइन कर सकते हो। ठीक है, एसएससी जीडी की नोटिफिकेशन आपकी आ चुकी है, आप सभी जानते हैं, तो आप लोग आप लोग मिशन वर्दी बैच से जुड़कर के यूपी पुलिस कांस्टेबल की और दिल्ली पुलिस कांस्टेबल की साथ ही एसएससी जीडी की तैयारी कर सकते हैं। ठीक है, और क्लास को भाई हम लोग आज यहाँ तक ही रखते हैं। जिन्होंने सेशन को अभी तक लाइक नहीं किया है, सेशन को एक बार लाइक कर दीजिएगा।
और इस संडे हमारी मैराथन क्लास है, तो संडे की मैराथन क्लास के बारे में याद रखिएगा, संडे को सुबह नौ बजे अपनी मैराथन क्लास है, तो आप लोग संडे को नौ बजे मैराथन क्लास से जुड़ जाएंगे सुबह में। बाकी डेली जो अपनी क्लास का समय होता है वह दस बजे होता है, तो दस बजे आप लोगों को करेक्ट टाइम पर आ जाना है। इसके बाद आपकी रेलवे की एग्जाम्स के लिए साइंस की क्लास चलेगी ग्यारह बजे से, जो कि सुजीत सर की क्लास होगी, तो आप सभी सुजीत सर की क्लास में चले जाइएगा, ठीक है। ग्यारह बजे सर की क्लास स्टार्ट हो जाएगी साइंस की, तो आप लोग साइंस की क्लास में चले जाएंगे, ठीक है। चलिए मिलते हैं कल अपने समय पर, अपना ख्याल रखिएगा, अच्छे से पढ़ते रहिए और रेगुलर पढ़ते रहिए, ठीक है, क्योंकि प्रैक्टिस ही एक ऐसी चीज है जो आपको अपने फील्ड में निपुण बनाती है, बहुत ही बेहतर बनाती है, इसलिए कंटिन्यूअसली अपनी प्रैक्टिस को बनाए रखिए, ठीक है। चलिए मिलते हैं कल अपने सेम टाइम सेम जगह पर, अपना ख्याल रखिएगा, अच्छे से पढ़ते रहिए। So thank you students and जय हिंद, जय भारत।